है ओके सो हलो एवरिवन वेलकम तो फिप्ट लेक्च्चर ओप सेंट्राइब मोमेंट अपनेश्या इन टुड़े क्लास फर्स्ट पॉल वन और टू इंपोर्टेंट कोश्च्चन तो फांड दे सेंट्राइब अपनेश्या उसके बाद हम लोग क्या करेंगे मोमेंट अपने क्या करना है सुनना है तो लेट अस्टार्ट दे टूड़े क्लास बिद वेरी फर्स्ट पन कोश्चन यहां पर भी इसका सीजी निकालना निकालना होगा दूसरी बात कि स्वाइल मेंटिक से पढ़ते होंगे तो वहां पर लेटल अर्फ प्रेशर एक चैप्टर है एक क्या जिसमें एक्टिव प्रेशर और पैसिव प्रेशर के बारें पढ़ते हैं तो वहां पर भी इसका यूज हो इसलिए इंपोरेंट हो जाता है स्टूडेंट के लिए मेंसे प्रेश खेब देुउ इसका क्या करना हमें सिव नि कालना है जैंटरोड निकल काम सबसे पहले बात क्या आप नोटकी ये इसका चो डामेंसेsung दойти या हूँए इसका डिमिंस last can हुआ हुआ इसका कुछ ना मकरन कर देते हैं let us say this is a and this is b this is b this is c and this one is capital d this one is capital d तो इसका जो हाइट है वो h है डैम का हैट कितना है एसका हाइट है एसका हाइट है है इसका हाइट है और जो वेस्पीथ है वो a small b है भी थेत हो चिसको ट्यृत बोलते है इसका जो भीथ है वह इसका अको क्या करना है इसका centroid करना इसका centroidこんにちは करना अब दखें इस फिगर को अगर आप ध्यान से परढ़ें देखें तो क्या है एक सबसे पहली बाद तो ड्रैब करेंगे उसके बाद फर्मुला को याद भी रखते हैं ताकि जब भी यूज हो यूज करें ये सब का यूज कहां पड़ेगा आपको स्टेंथ हो में भी यूज करेंगा जब डिफलेक्शन निकालेंगे एरिया मोमेंट थियोरम से तो वहां पर तो बोल दते हैं तो सबसे पहले बात कि रेक्टेंगल सेक्षन अभी इस पॉर्शन को ल्हाइँ नाम देते हैं यहाँ पर इसका नाम यह देते हैं तो सबसे पहले फोर और रेक्टेंगल छालика coconut और रेक्टेंगल और रेक्टेंगल और रेक्टेंगल ए बीसी ए पॉर एक्टेंगल ए भी से तो यहां पर दखिया इसका आ एवन क्या हो गाल एवन area माल लेते हैं क्या है even तो even क्या हो । Iसका waste width आपका क्या है A के बराबर है A क्या है ए तो every है न इसका width कितना A है और height कितना H है तो area हो जागा a small a into h a small a into h ठीक है x1 बताईhésitez x1 क्या हो जागा x1 क्या हो जागा तेस को बोल रहा है X और जो फेस्ट है आप स्ट्रीम का जो फेस्ट है एनला यह ब्स को बोल रहे हैं by वह अ क्यों यह आफकर क्या हो गया बाइवाय वह गया और जो बेश्ट है वह से डिस्टेस तो य कोडिनेट से डिस्टेस कितना होगा एक वाई टू होगा बहुत सिंपल है तो एकस बन हो जागा एक वाई टू अब देखें बाइबन क्या होगा देखें बाइबन क्या होगा एक से दूरी तो कितना हो जागा एकस बाइट टू एकस बाइट टू एकस बा लो हना रहिए नाओ फिजर टू देखिए works the triangle . अब होड ट्रीयंगल k-d-e k-d-e के लिए देखिए, जो खrontे लिए क्लिए मिलें हो बुखकल टे-e होड़ इसके पार लिए निकाल लिए topic अएरिया को माल लते हैं एक टू बोल देन तो ए टू क्या है 1 by 2 into this into height इंट भुद ध्यान रहें बेस निकालना पड़ेगा यह आपका base of triangle है क्या है निखलेगा B minus A होगा B minus A होगा 1 by 2 into सब्सक्राइब प्रणाइब सब्सक्राइब स这个 कि यहां से देखें, ए से तो कितना डिस्टेंस पर होगा ए से होगा, आपका EDIY3 डिस्टेंस पर, EDY3 डिस्टेंस, देखें मैं लिख रहा हूғ X2, X2 का फैलू, X2 का फैलू सबसे पहली बात तो, कि कि यह कितना है, A है, अना, तो A+, EDY3, E自3 पर बता है, ED by 3 तो कितना हो जागा A plus ED कितना है B minus A B minus A by 3 B minus A by 3 इसको जाब solve करेंगे तो यह आजागा कितना है 2A plus B by 3 2A plus B by 3 चलिए X2 निकल गया by 2 बताईए by 2 तो बहुत simple है है ना यहां से कितना distance पर होगा HY 3 distance पर होगा HY 3 distance पर होगा तो कितना हो जागा HY 3 चुपित ट्रेंगेल का height कितना है अब देखें A1 A2 sum निकल गया है अब X coordinate निकल लिए Now X coordinate क्या हो जागा A1 X1 plus A2 X2 डिवाड़े बटा A1 पलस A2 सबका भाई लोग पूट कर दीजे A1 क्या है A1 है A into H A into H A1 है X1 कितना है X1 है AY2 AY2 हो गया पलस A2 क्या है A2 आपका है 1Y2 1Y2 एक मेंट इसके नीचे लिखता हूँ यहाँ पर आपको स्पेस कम है इसलिए इसको नीचे लिखने की कोशिश करते है नीचे लिखते है So equal to लिख सकते है A1 हो गया A into H A into H into X1 है AY2 AY2 पलस A2 A2 क्या है Half of Half of B minus A into H सबका value पूट करना है बस into X2 X2 क्या बताए 2A plus B by 3 अभी तु निकाले हैं 2A plus B by 3 A1 plus A2 A into H A plus half of B minus A into H Z2 क्या बताए Solve करेंगे 3 times of A plus B A आपका क्या हो गया X बार हो गया A X बार हो गया तो X बार बहुँ जादा important नहीं है important है आपका Y कोडनेट वो अभी निकालने वाले important कौण सा है Y कोडनेट है तो अभी Y कोडनेट निकाल लेते हैं यह आपका हो गया X बार है ना A square प्लस AB प्लस B square डिवादे बता 3 इंटू A plus B Now अभ वाई कोडनेट निकाल ले तो वाई कोडनेट जब निकालेंगे Y बार जब निकालेंगे तो क्या लिखेंगे A1 इंटू बाई 1 प्लस A2 इंटू बाई 2 डिवादे बता A1 प्लस A2 सबको फैलो पूट कर दिजे A1 क्या है एक मिनाट square edge कीजे A1 A1 कितना A into edge A into edge प्लस Y1 Y1 थेहां से देखे HY2 है Y1 कितना HY2 HY2 प्लस A2 A2 कितना है half of B-A into edge into Y2 Y2 कितना है HY3 by 2 है HY3 divided बता A1 प्लस A2 A into edge plus half of B minus A into H जब जब इसको आप solve करेंगे तो यह आता है 2A plus B दिवाइडर बता दिवाइडर बता 3 ताइम्स आप A plus B into H यह आपका क्या गया Y बार इसको याद कैसे रखेंगे इसका तरीका बता देते हैं याद रखना चुकि Y कोड निट है जो आपका important हो जाता है कैसे याद रखेंगे ध्यान से देखें इसको याद रखेंगे 2 into a smaller side plus bigger side 2 into a smaller side smaller side क्या A है bigger side क्या B है तो 2 into a smaller side plus bigger side दिवाइडर बता 3 into a smaller side plus bigger side into H into height H तो आपको याद रखने का तरीका पता होना चाहिए तब क्या होगा ये durable होगा तो ये तो था first question के बारे में now move to the next one at least by coordinate आपको याद रखना है next देखें ये है negative concept negative concept है मतलब negative area concept negative area से कैसे निगालते हैं centroid तो पढ़िए question को question को ध्यान से read करना है कता है from a circular plate of radius R ये सब ऐसा question है जो frequently question exam में आता है radius R circular portion of diameter R has been punched out has been punched out starting में क्या था ये जो बड़ा circle green वाला दिख रहा इसका radius कितना है इसका radius R है ये बड़ा बड़ा circle में से क्या क्या आ गया है एक red वाला portion है जो cut करके निगाल लिया गया है red वाला portion है जो cut करके निगाल लिया गया है और इस red वाला का radius कितना दिया होगा ry2 जहां से पढ़िए देखे काता है ये circular portion of diameter capital R has been punched out तो इसका diameter है जो आपका capital R है तो radius कितना हो गया? ry2 radius कितना हो गया? ry2 है ना? बाहर है जो काटके निकाल लिया गया find out the centroid of the remaining figure तो जो remaining figure बना है उसका क्या निकालना? centroid निकालना तो इसको x मान लिजे इसको y मान लिजे तो चुकि ये section है जो x axis के symmetrical है तो इसका y corner तो इसी पर लाए करेगा y corner है जो x axis में लाए करेगा है ना? तो हमें क्या निकालना? हमें सिर्फ इसका x corner निकालना होगा तो क्या होगा? 0 होगा यहीं से pass कर रहा है है ना? अब इसको नाम देते हैं कुछ सबोच किजिए इसको a यह आपका a है उसके बाद इसका जो center है बड़ा circle का ओ c है इसको मान लेते हैं d है और last है जो क्या है? last है जो आपका e है last है जो क्या है? b है a है जो b है ठीक है? b है अब देखें क्या करना है? हमें क्या निकालना है? इसका centroid इसका centroid तो सबसे पहली बाद कि area of main plate निकाले area of area of main plate main plate मिन्स क्या? bigger circle main plate मिन्स bigger circle हाना तो इसका area निकालेंगे तो क्या होगा? इसको even बोल देते हैं कितना हो जागा? pi r square pi into r square pi into r square जिसका x1 coordinate νिकाल सकते हैं x1 क्या होता? y से दूरी होता है देखे यहां से distance कहां पर लाए करेगा? center पर लाए करेगा center पर लाए करेगा अ 장 opened क्या हो जागा? r हो जागा x1 r के बराबर हो जागा x1 है जो r के बराबर हो जागा अब देखें अरिया आप अरिया आप अरिया आप पंच्ट होल कि इसका अर नीं का लेंगे तो क्या हो जागा इसके जब निकालेंगे में पीं आप आपका हो जए गाए ये डिए टो पोल देते हैं तो किया होगा पाई इंटु श्रॉर पाई म्सल क्या है हो बस्ति कर बदेगे दखी एक्सटु यहां से लाइक करेगा कितना धे आर डिस्टेंस पे स्मॉल आर डिस्टेंस पे यहां से लाई करेगा स्मॉल आर डिस्टेंस पे तो यहां से कितना दूरी पे लाई करेगा देखिए मैं लिख रहा हूं यह फ्रूप यह होगा कैप्टल आर पलस a small r so capital r plus a small r kitna r y 2 तो यह कितना हो जागा 3 r y 2 3 r y 2 अब क्या करेंगे अब देखिए x वार निकालने के लिए अब आपको क्या करना होगा x वार निकालने के लिए क्या लेकिंगे a 1 into x 1 minus इस वार क्या लेकिंगे है ना a 1 into x 1 minus a 2 into x 2 divided बटा a 1 minus a 2 सब का भाई लूपूट कर दिजिए a 1 कितना है a 1 है pi r square pi r square a 1 क्या है pi r square into x 1 कितना है r है minus a 2 क्या है a 2 देखिए pi r square by 4 आया था pi r square by 4 आया था और into x 2 कितना है 3 r by 2 r by 2 divided बटा a 1 plus a 2 pi r square minus minus pi r square by 4 and after solving you will be getting 5 r by 6 5 r by 6 5 r by 6 यह कहां से बताइए from a from a from a 5 r by 6 from a है ना यहां पर कहीं है जो लाइख करेगा यहां पर कहीं है जो लाइख करेगा है ना 5 r by 6 तो यह तो था question number 2 तो एक्जाम में बहुत बार इस तरह से आपको negative area concept से बनाना पड़ेगा question जब पंच भोल का रहेगा now अब देखिए अब कुछ important important area का जो important figure का आपको centroid याद रखना होगा है इसका यूज कहा होगा strength or material में उच होगा strength or material में उच होगा जैसे पैराबोलिक section होगा तो कैसे याद रखेंगे हैना सब तरीका बताया जाएगा आपको तुसका टेंसर नहीं लेना है फिर आपका cubic पैराबोल होगा तो कैसा कैसे याद रखेंगे हैना तो यह सबको आपको देखते हैं नाओ अब देखिए निकालना संभब नहीं है तो हम क्या करेंगे जो जनेरली एकजा में पुछता है ऊतो बता दिया अब इसका यूज है जिसका यूज है सिधा result याद रखना सिधा result याद रखना अभी तक जो भी आपको करा गया है ओ सबको आप क्या करें कि एक page पे पे रिजल्ट लिखने एक पेज़ पे सिर्फ क्या करें रिजल्ट लिखने एक या दो पेज़ पे जितना अभी अभी तक करा गया है ट्रेंगिल हो गया या पिस्टेमी सर्किल हो गया आपका आर्क हो गया सबका क्या करना है एक टेबल बना कर लिखना है और उसको याद करना पंद्रह बेच दिन पर रिभाइज करना उसको अब देखें तो सबसे पहली बार संटॉइड आफ इंपोर्टेंट फिगर सेंटॉइड आफ इंपोर्टिण कि देखें सबसे पहला पैराबॉला हैना सपनलर रभला ठीक पैरवोल न आ मंसा है पैर इडिगीना बॉक्ता न वरावर स्क्कुंद को शっक बाल गुंस लाव unlike पैर पलाबॉल है के पैर आपन दोट पारा पाल वोल हो दे C है न वो कैसे देखिए सब्सक्राइब यह एकसे से हैं न यहाँ जो एक्स एक्सिस है और यह आपका एक्सेस एक्स हो गिया और यह डाय वाई हो गया है न पैरावला कुछ इस तरह से डॉनबर्ड वाला है न डॉनबर्ड पराबोला देखे इस वालक कलर से बनाते हैं कुछ इस तरह से यह भी क्या है पराबॉलाई है तो इस पराबॉला का माले देंकि बेस है जो भी है कि बेस कितना है बी है और हाइट है जो है इसका है कि इसका हाइट कितना है है इस इसको क्या बोलते है वर्टेक्स कि असको is greetings थे थे हमें निकालना है स का सी जी इसका सी जी निकालना से निकालना नहीं है इनफेक्व सर रखना है तो देखे प्रशुम्पल है चुक हिसका बहुत यूज होगा आपको स्ट्रेशंध हो 1 मैं है न आं शबसे पहले बात कि स्का एरिया एरिया इरिया क्या होगा एरिया होता है पेराबोलां का जब इस टाफ का पेराबोला हो तो एडिए होता है टू थरड औप बेश इन्टु हैट भूंस इंटु एत ट्रेंग्ल होताँ था फिनद उन ग्षांट 1 फ्लात भाई 2 BC and Tu hic का इसकेस में क्या हो गा से इसकेस में होगा टू ठर्ट अब न बेस इंटू है याद हो जाएगा कि टुभब जैसे संटु हरे पारबोला का एरिया हो गया अब दहु हो गया ग कि तो ईजिए क्सा बार बताए़ एक्स बार जो होता है, एक्स बार में दो हो य से डिस्टेंस, ए वाला वैलू, इसका एक्स बार होता है, थे बीबाइ एट पे, कितना डिस्टेंस पर होगा, थे बीबाइट, 3 times of by 8 3 by 8 by bar यह आपका by bar रहा यह by bar रहा by bar होता है वो होता है 2 h by 5 2 h by 5 तो x बार हो गया 3 by 8 और by बार हो गया 2 h बटा 5 है ना अब देखें at least इसका आपका x कोडिनेट याद रखना x कोडिनेट काफी यूज होगा फिर भी भाई 8 पे इसका क्या लाई करता है cg लाई करता है तो यह तो रहा इस टाप का पैराबोला दूसरी बार देखें और पैराबोला कैसा हो सकता है दूसरा ऐसा भी तो हो सकता है इस बार जो पैराबोला है आपका कुछ इस तरह से है इस तरह से यह भी तो पैराबोलाई है यह भी क्या है पैराबोलाई है अब इसका भी बेस्वित क्या है बी है इसका भी बेस्वित क्या है बी है और कि जो हाइट है इसका क्या है एच है हाइट है हमें क्या निकालना है सीजी क्या निकालना है सीजी निकालना है तो सबसे पहले बात कि इसका एरिया देखिए एरिया क्या होगा एरिया होगा इसका one third of one third of base into height सब याद रखना है एक अच्छा student कोई सारा result है जो याद रहता है one third of base into height ठीक है अब इसका एक सबार देखे एक सबार होता है है यहां से डिस्टेंस होता है याने संभेर है जो यहां पर लाइक करेगा एकस कोडिनेट जो होता है यहां व disorders re भी भाई फोर पे ठीक है यहां पर देखे थीरी भी भाई एट था अगर हम इसको एट के फॉर्मेंट में लिखना चाहें है ना एट के फॉर्मेंट में अगर लिखना चाहें तो क्या करें टू से उपर भी गुना कर दें और टू से नीचे भी गुना कर दें तो भी भाई ए यानि जब इस टाप का हो तो भी वाई एट और इस टाप का हो तो थी भी वाई एट हैना या आप जैसे भी याद रख सकते हैं ऐसे तो इसका simplified version के भी भाई 40 है भी भाई 40 है भी भाई 40 है दिस वेरी वेरी इंपोर्टेंट बाइखोंड लिख सकते हैं उसका वाई वाई वर यह नवाई भाई लोसे कंई यह गृटेंट है ऐनके रहे होता है शलिए तो ब Initially अब्याई आगे बढ़िए एक क्यूबिक पराबॉला होता है क्या होता है क्यूबिक पराबॉला थर्ड देखिए कि तीसरा क्यूबिक पराबॉला है ना मतलब बाई बराबर एक्सक्यू एक्सक्यू ठीक है तो जब ऐसा होगा क्यूबिक पराबॉला होगा क्यूबिक पराइब ऐसा होगा तो कुछ इसे टाइब का बनता है हमस्ता इसका वेस्ट अब मान लेते हैं और हैड क्या है एच मान लेते हैं लेकिन इसका डिगरी क्या होगा थिरी डिगरी होगा इसलिए मैं लिख देता हूं इसको क्यूबिक पैराबोला क्यूविक पैराबोला का और नाम खासुनें आप आप हाइवे में पढ़े होगे जब ट्रांजिशन कर पढ़ रहे हैं है हम प्रांजिशन पर पढ़ते हैं दो आपने क्यूबिक पैराबोला ठेसे यह बाइब बेरा एक्स क्योग आप देखिए सबसे पहले इसका एरिया बत होता है 1 by 2, sorry, area जो होगा 1 by 4 into base into height होगा, area 1 by 4 into base into height होगा, और जो एक सबार होगा, एक सबार, जो एक सबार होगा, वोता है बी वाई 5 पे, कितना पे, बी वाई 5 पे, और जो वाई वार होगा, वाई वार होगा, वोगा 4hy 14 पे, 4hy 14 पे, at least एक सबार याद रखना है, सबका एक सबार ज्यादा इंपोर्टेंट है, है ना, अब देखिए, ट्रियांगिल का तो आपको पता ही है, ट्रियांगिल का तो आपको पता ही है, फोर है जो आपका क्या है, ट्रियांगिल है, यह आपका ट्रियांगिल हो गया, एक सबोल देते हैं इसको, इसको इसका हाइट है इसका हाइट है और बेस बीद क्या है बी है तो इसका जो आपका एरिया सबसे पहले क्या होता है आपको पता ही है इसका जो एक्स बार होता है एक्स बार ट्रेंगिल का जो एक्स बार होता है वो कितना पर होता है एच बाई थिरी पर होता है है ना एच में क्या लेंगे आपको बी लेंगे तो एक्स बार होगा बी बाई थिरी पर ठीक नहीं और बाई बार क्या होगा बाई बार होगा आपक कि as by theory Miranda HaegondCuat-3 ठीक है एक टायब का और ट्राइंगिल होता हैआभ धेखते है वो कैसा होता है कि इसको फाइब बोल देते हैं इसको फायब देते हैं यह ड्याइब से होगा थ्यान से देखना है इस टाइब से कुछ होगा है ना यह जो वर्टेक्स है यहां से ए डिस्टेंस पर है और यहां से कि एडिस्टेंस ए है और इसके बाद यह डिस्टेंस कितना है बी है अबला डिस्टेंस आपका बी है और ऊभर ऐलाल देखा जाएं तो एक लाय होगा अचीज़ा कितना है एल है मतब्र appelle क्या हूग एक्स बार होता है, इस टाइप का ट्राइंगिल में एक्स बार होता है, वो था ए पलस ल वाई थिरी, फ्रॉम लेफ्ट, फ्रॉम लेफ्ट, एंड, एंड सिर्फ एक्स बार आपको और, और, और बी पलस, फ्रॉम लेफ्ट, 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 फ्रॉम लेफ्ट है जो क्या करना याद रखना याद रखना है यह सब permite लिग अब देखिए भुलोग नेक्स लेक्ट्र ऄक्रतिकी निशह हाँ काफी लंबा हो जाएगा हना सोGO नेक्स है क्या करेंगे moment of inertia start करेंगे चुकि यह lecture काफी लंबा हो जागा उसमें काफी है जो explanation करने को है तो उसमें देखेंगे moment of inertia उसके बाद physical significance क्या है physical significance का है चुकि उसका यूज अश्टील अस्ट्रेक्टर में करते हैं RCC में करते हैं strength of material में करते हैं हैना फिर देखेंगे उसका पर एक या दो पेज़ पर सारा conclusion इस तरह से लिखना है और उसको memorize करना है क्योंकि सब काफी important है तो ठीक है this is all about today's session thank you for watching all the best जहन मिलते हैं next class में moment of inertia के साथ